अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज सेकेंड ईयर के लेक्चर के साथ नया लेक्चर के साथ हाज़िर हूँ। आज जो है टॉपिक हमारा लेक्चर का वो है structure of C program, यानी c program की जो जनरल स्ट्रक्चर है वो किस तरह होगी, हमने इसको डिस्कस करना है। आइए चलते हैं लेक्चर की तरफ। सबसे पहले जो है वो हमने दो फाइलों को इंक्लूड करना है, इंक्लूड stdio.h, include conio.h। ये हमने प्रीप्रोसेसर डायरेक्टिव जो है ना, हमने दो फाइलों को हमने इंक्लूड करना है, शामिल करना है। Stdio.h standard input out header file है, इसको शामिल करना है। दूसरी हेडर फाइल जो है कोनियो, यानी console input output header file जो है हमने इसको इंक्लूड करना है, शामिल करना है। उसके बाद है void main, ये मेन फंक्शन लगाना है। इसके बाद जो है वो प्रोग्राम बॉडी जो है वो स्टार्ट होगी। ये करली ब्रैकेट जो है हमने लगानी है। इसके बाद जो है ना प्रोग्राम हमने स्टार्ट करना है। और करली ब्रैकेट के नीचे जो है अब ये हमारा डिक्लेरेशन सेक्शन आ जाता है, वेरिएबल डिक्लेरेशन सेक्शन। इस जगह पे जो है वेरिएबल डिक्लेरेशन है। इसमें हमने वेरिएबल को, अगर एक एक से ज़्यादा वेरिएबल होते हैं तो उनकी डाटा टाइप के साथ हमने उनको, अगर एक से ज़्यादा हैं तो हमने कॉमे के साथ उसको सेपरेट करना है, अलग करना है। नेक्स्ट आ जाता है क्लियर स्क्रीन फंक्शन लगाते हैं। ये CLR SCR ये फंक्शन होता है, हमने इसको सेमी कॉलन से एंड करना है इसको, क्योंकि एक स्टेटमेंट है। तो जो एवरी स्टेटमेंट होती है वेरिएबल डिक्लेरेशन, जब ये ख़त्म हो जाएगी तो हमने इसको सेमी कॉलन से इसको एंड कर देना है। ये क्योंकि क्लियर स्क्रीन फंक्शन जब नहीं लगाएंगे तो जो आउटपुट, जितनी दफ़ा हम आउटपुट को रन करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे प्रोग्राम, उसके आउटपुट जो है ना वो आउटपुट स्क्रीन पे नज़र आएगी। जब हम क्लियर स्क्रीन फंक्शन लगा देंगे तो पिछली जो आउटपुट होगी उसको क्लियर कर देगी। नेक्स्ट उसके बाद ये हमारी प्रोग्राम बॉडी स्टेटमेंट्स आती हैं। इसके बाद जितनी भी स्टेटमेंट्स लिखनी है वो हमने इसके अंदर लिखनी होती है। नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स होंगी।
ठीक है, ये सारी प्रोग्राम बॉडी होगी। स्टेटमेंट्स हमने इसको एंड कर दिया। लास्ट में जो है स्टेटमेंट जब कंप्लीट हो जाएंगी उसके बाद गेट ch function जो है ये हमने लगाना होता है, लिखना होता है। गेट ch function का मतलब ये होता है जो ही प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है, एग्जीक्यूट होने के बाद आउटपुट जो है दिखाता है, आखिरी स्टेटमेंट की आउटपुट दिखाता है। जब फिर हम कोई की प्रेस करते हैं, ये अगर नहीं लगाते तो आउटपुट हमें जो है ना माइक्रो सेकंड या मिनी सेकंड तक जो है ना वो स्टे होती है। अगर ये फंक्शन लगा देते हैं तो ये उस वक्त तक आउटपुट स्क्रीन यानी वो जो ब्लैक स्क्रीन होती है उस वक्त वहाँ पे वो स्टे रहेगी जब तक हम कोई की प्रेस नहीं करेंगे, क्योंकि जब हम कोई की प्रेस करते हैं तो ये गेट कैरेक्टर ये इनपुट फंक्शन के तौर पर इस्तेमाल होता है। ये इनपुट लेकर वापस जो एडिट स्क्रीन है, ब्लू स्क्रीन है, वो उसमें वापस आ जाता है। ये तो थी जनरल स्ट्रक्चर C program की। अब हम जाते हैं, ये जो पहले जो है ना ये इनको हम कहते हैं प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स। ये दो स्टेट जो पहली है प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव, ये प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव है। ये स्टूडियो STD का मतलब है स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट फाइल। ये जो है इसको कहते हैं स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट, एच से मुराद है हेडर फाइल। और उसके बाद ये दूसरी जो हमने लिखी है हेडर फाइल, ये जो है इसको कहते हैं कंसोल इनपुट आउटपुट, ये डॉटेड हेडर फाइल। ये जो फाइल है इनको लाजमी तौर पर शामिल करना होता है, क्योंकि स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट फाइल में जो है जो इनपुट फंक्शन हम इस्तेमाल करते हैं या आउटपुट फंक्शन इस्तेमाल करते हैं, जैसे प्रिंट एफ फंक्शन है, ठीक है ना। प्रिंट एफ फंक्शन जो है, जो हम ये इस जगह पे क्लियर स्क्रीन के बाद प्रिंट फंक्शन या स्कैन एफ फंक्शन इस्तेमाल करते हैं, ये फंक्शन जो है ये इसके अंदर होता है। प्रिंट एफ फंक्शन हो गया, स्कैन एफ फंक्शन हो गया, ये सारी जो है ना ये फंक्शंस ये इसके अंदर होते हैं। ये जो अपना इनपुट आउटपुट हेडर फाइल जो है, ये पहली standard input output header file, इसके अंदर ये फाइल मौजूद होते हैं। और गेट ch भी इस फाइल के अंदर, इस हेडर फाइल के अंदर मौजूद होते हैं, जिनका कोडिंग वगैरह जो है ना प्री प्लान होती है, प्री पेयर्ड होती है। जब ये फंक्शन जो है ना हम लगाते हैं वो कॉल होते हैं इस हेडर फाइल के ज़रिए से और हमें जो है ना इनपुट या आउटपुट जो है ना वो डिस्प्ले कराते हैं। उसके बाद कंसोल इनपुट आउटपुट फाइल, ये भी हेडर फाइल्स हैं। इसके अंदर जो है वो कुछ ऐसे फंक्शंस यानी ये क्लियर स्क्रीन फंक्शन वगैरह या उसके अलावा कोई और फंक्शन जो है ना इसके अंदर कंसोल, ये लाजमी तौर पर जो है इनको जो है ऐड करना पड़ता है दोनों फाइल। और इसके अलावा प्री प्रोसेसर और भी इंक्लूड हैं, इंक्लूड मैथ.h है, वो भी हम इंक्लूड कर सकते हैं अगर हम मैथमेटिकल ऑपरेशंस करना चाहते हैं कि प्रोग्राम के अंदर, तो इंक्लूड ये लाजमी तौर पर इसके बाद हम लिख सकते हैं, यानी इस जगह पर हम इसके बाद अगर है तो फिर हम इसको लिख लेते हैं इंक्लूड math.h। ये मैथमेटिकल ऑपरेशन जितने लॉग वगैरह है, साइन है या इस तरह कॉम्प्लिकेटेड जो कॉम्प्लेक्स नंबर या इस तरह के कॉम्प्लिकेटेड जो है ना वो अगर मैथमेटिक प्रॉब्लम जो है ना वो उनका हमें सोल्यूशन करना है तो ये वाली फाइल जो है ना हमने इंक्लूड करना चाहते हैं। अब हम छोटा सा एक प्रोग्राम बनाते हैं और उस प्रोग्राम के अंदर आप देखेंगे किस तरह ये एग्जीक्यूट होगा और किस तरह ये रन होगा। ये बाकी चीज़ें जो है ना ये जनरल तौर पर ये डिक्लेरेशंस चीज़ें रहेंगी। हम दो नंबर को जमा करना चाहते हैं तो इस तरीके से हम इनको, ये इंटीजर टाइप डाटा टाइप है, ए और बी है, ठीक है। एक सम नाम का वेरिएबल जो है हम डिफाइन करते हैं, इसमें इसको इनिशियलाइज करते हैं 0 से। ये इनिशियलाइज 0 से क्यों करते हैं ये हम देखेंगे बाद में। CLR function लगाते हैं, SCR। अब हमने इन दो नंबर को जो है मैं इसको प्रोग्राम के अंदर ही इनकी वैल्यू दे रहा हूँ, लेकिन आप बाद में भी दे सकते हैं, वो हम बाद में अगले लेक्चर्स में देखेंगे। ए की वैल्यू 10 हम रख लेते हैं और बी की वैल्यू जो है 15 रख लेते हैं और इन दोनों को हमने सम करना है 0, sum equal to A plus B। ये हमारा छोटा सा एक प्रोग्राम बन रहा है। प्रिंटफ फंक्शन लगाएंगे, सम ऑफ टू नंबर्स।
इक्वल टू ये %d format specifier है, ये हम बाद में देखेंगे। ये लाजमी तौर पर कॉमा लगाने के बाद सम की जो वैल्यू ये वेरिएबल है वो हमने उधर जाके इसको लिखना और ये सेमी कॉलन से इसको एंड करना है। ये आप देख रहे हैं। उसके बाद गेट ch कोई जगह नहीं छोड़नी इसके लिए, और ये साथ ही इसको लिख देना है। गेट ch function लगाएंगे और कर्ली ब्रैकेट एंड कर देंगे। अब ये प्रोग्राम कैसे एग्जीक्यूट होगा, पहले आएगा इंक्लूड, शामिल करेगा स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट फाइल, उसके बाद अगली स्टेटमेंट conio.h ये फाइल जो है इंक्लूड करेगा। उसके बाद void main की तरफ आएगा और int a और b, जो ही a और b हमने वेरिएबल डिफाइन किए इसकी के लिए जो है आर्जी तौर पर लोकेशन जो है ना क्रिएट हो जाएंगी। और तीसरा वेरिएबल जो है ये a है, b है और ये सम नाम का जो वेरिएबल है इसको इनिशियलाइज किया हमने 0 से। अगर हम इसको 0 से इनिशियलाइज नहीं करते तो इसके अंदर गार्बेज वैल्यू होती है, जो गार्बेज वैल्यू जो है वो इसके अंदर शामिल हो जाती है एडिंग के दौरान या इस तरीके से। ये बेस्ट programming होती है, या एक अच्छा प्रोग्रामर जो है ना वो किसी वेरिएबल को इनिशियलाइज कर लेता है जो बाद में इस्तेमाल होना है। उसके बाद ए की वैल्यू क्लियर स्क्रीन करेगा, क्लियर स्क्रीन के बाद ए की वैल्यू 10, ये जो ही हमने इसको असाइन किया, ये इक्वल साइन जो है असाइनमेंट ऑपरेटर है। ये क्या करता है, जो 10 हमने दिया ये कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट जो है ना ए को ये प्रोवाइड कर देगा इसके लोकेशन पे, और बी जो है ना 15, ये 15 जो है ना बी को एलोकेट कर देगा। उसके बाद क्योंकि इक्वल साइन के राइट साइड पर जो है ना ए प्लस बी जो है ना वो आपस में प्लस होंगे, और ये जमा होने के बाद और उसका जो जवाब है वो सम नाम के वेरिएबल को दे दिया जाएगा। ये 10 और 15 यानी ये जमा होंगे, ये 25 बनेगा और 25 जो है ये सम के अंदर चला जाएगा। उसके बाद प्रिंट फंक्शन जो है ना ये लाजमी तौर पर होता है, जितनी भी है ये फंक्शन जो लगाते हैं ये स्मॉल लोअर केस में होते हैं, यानी छोटी ABC में। और इन्वर्टेड कॉमास के अंदर जो चीज़ हम लिखते हैं, यानी स्टार्टिंग इन्वर्टेड कॉमास और एंडिंग, इसके दरमियान जितनी भी चीज़ें हैं वो वैसी की वैसी प्रिंट होंगी। Sum of two numbers equal तक, और ये फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या करेगा, इसके अंदर जो वैल्यू है वेरिएबल के अंदर वो फॉर्मेट करके इंटीजर में इसको कन्वर्ट कर देगा। अब ये 25 है, सम की वैल्यू इधर आ गई, ये प्रिंट होगी। इस तरीके से ये जो है दो नंबर का सम जो है हम इस तरीके से कर सकते हैं। इसी तरीके से जैसे हमने सम किया है इस तरह सब्ट्रैक्शन भी कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं और डिवीजन भी कर सकते हैं। ये एक छोटा सा प्रोग्राम था, ये छोटी सी स्ट्रक्चर थी, यानी आपने ये लाजमी तौर पर इंक्लूड स्टूडियो conio.h word में ये सारी की वैसी की ये वैसी वैसी तमाम चीज़ें जो है ना ये हर प्रोग्राम के अंदर आती हैं। उसके बाद ये वेरिएबल आपने जो भी वेरिएबल हमने इस्तेमाल करना है, ये हम इस्तेमाल करें, यूज़ करें, तो उनको लाजमी तौर पर किसी डाटा टाइप में उसको डिफाइन करना पड़ेगा। ये हम देखेंगे डाटा टाइप होती क्या चीज़ है। ये इसी तरीके से ये हमारा प्रोग्राम भी सॉल्व होगा, यानी बेस। और उसके बाद हम ये तो था स्ट्रक्चर। और अगर हम पाकिस्तान यानी हेलो वर्ल्ड या इस तरह का सिंपल सा कोई करते हैं तो मैं वो भी बता देता हूँ आपको कैसे करना है उसको। जैसे हम कोई भी चीज़ प्रिंट करना चाहते हैं वो उसके लिए सिंपल सा है, क्लियर स्क्रीन फंक्शन लगाएं। उसके लिए तो हमें कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। हेलो वर्ल्ड प्रिंट फंक्शंस लगाने के बाद हेलो वर्ल्ड लिखना चाहते हैं, इन्वर्टेड कॉमास, उसके बाद इसको हमें बंद कर देना है। अगर और स्टेटमेंट लिखनी है तो इसके बाद जितनी मर्जी स्टेटमेंट आप लिखते जाएं। तो ये पाकिस्तान लिखना चाहते हैं, PIKISTAN ये हम। अब क्या होगा, जब हम इसकी आउटपुट निकालेंगे तो ये हेलो वर्ल्ड जो हम इसको रन करेंगे, ये सारी चीज़ें वैसी की वैसी, यानी इंक्लूड स्टूडियो करेगा, ये सारी एग्जीक्यूट करेगा, फाइलों को होल्ड कर लेगा, उठा लेगा, वाइड में क्लियर स्क्रीन कर देगा। प्रिंटर में जो चीज़ लिखी है ये हेलो वर्ल्ड है, ये वैसे का वैसा हेलो वर्ल्ड जो है ना वो प्रिंट कर देगा हेलो वर्ल्ड। और उसके बाद पाकिस्तान इसे साथ ही प्रिंट कर देगा। हम चाहते हैं अगली लाइन में प्रिंट हो पाकिस्तान, तो क्या करेंगे फिर हमें जो है /n जो है वो लगाना पड़ेगा, कैरेज रिटर्न। ये क्या करता है, कर्सर को जो कर्सर प्रिंटिंग कर रहा होगा उसको अगली लाइन में कन्वर्ट कर देगा। जो ही हम /n लगाएंगे पाकिस्तान इधर प्रिंट नहीं होगा बल्कि इस जगह पे प्रिंट हो जाएगा। ठीक है, /n लगाने के बाद, /n के बाद ये इन्वर्टेड कॉमा बाद में आएंगे। ये ख्याल रखना होता है कि हेलो वर्ल्ड लिखा, उसके बाद /n, ये कर्सर को अगली लाइन में पाकिस्तान। जैसे जैसे बड़ी ABC में अगर H बड़ा लिखा है तो H वहाँ पे बड़ा लिखा जाएगा, अगर ये P capital लिखा है तो वहाँ पे P capital. यानी ये हमारी आर्ग्यूमेंट, ये स्ट्रिंग होती है, आर्ग्यूमेंट स्ट्रिंग होती है, फॉर्मेटिंग स्ट्रिंग, वो जिस तरीके से लिखेंगे वो वैसे की वैसे होगी। लेकिन ये ख्याल करना होता है कि प्रिंट एफ फंक्शन या जितनी भी इसमें स्मॉल लोअर केस का इस्तेमाल करना पड़ता है। अगर हम किसी चीज़ को अपर केस में कर देंगे तो वो जो है इसके लिए सिंटैक्स एरर देगा, क्योंकि अपर केस और लोअर केस जो है ना वो इसको अलग अलग ट्रीट करता है। इस तरीके से आज का लेक्चर जो है ना वो ख़त्म हो जाता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए खुदा हाफिज़।